निर्वासपजी मंडी में आने वाले बाहनों के लिए जगह की कमी की बचा से कई कई घंडे जाम लगना आम बात हो गई है मंडी के बाहर मातर 15 से 20 बाहनों के खड़े होने की जगह है मंडी के अंदर बाहन खड़ा करने के लिए जगह न होने के कारण वाहन चालक अपने बाहनों को बाहर सड़ किनारे ही खड़ा कर रहे है जिस बजा से यहां कई कई घंडे जाम लग रहा है शिमला से वाया नेर्वा पावटा जाने वाला यह हमारग यूवी अकसर काफी व्यस्त रहता है इन दिनों सबजी मंडी के बाहर बाहनों के खड़ा होने से स्थिदी इतनी बज़तर हो गई है कि कई बार नेर्वा से नियोटी तक 3-4 किलो मेटर तक बाहनों की लंबी कतारे लग जाती है जिस बजा से आम लोगों के सासाथ मरीजों को भी परशानी उठानी पल रही है कई बार एमबोलस बाहनों को भी इस जाम में घंटों फसे रहने से मरीज बहाल हो रहे है वहाँ जाम खोलने में पुलिस को भी बड़ी मशकत करनी बढ़ रही है यहाँ पर बागवानों को टॉयलेट की बड़ी दिखते आ रहे है टॉयलेट के लिए खड में जाना पड़ रहा है बागवान को बहुत दिकत है इसलिए हम चाहते कि सरकार के माद्यों से यहाँ पर जाम है गंदगी है इसका समधान पीने का पानी और गंदगी भी बहुत पड़ी है स्पाई का भी भीशेश नहीं हम चाहते कि मीडिया के माध्यां से आप से इसकार को आपकरत राए और लावार इस पसुभी चारे इनको यह भी कहीं रहने के लिए इसनी बारिश में भीग रहे हैं कोई ऐसा शेट नहीं है कोई ऐसी जगा नहीं है जा पे बारिश से भच सके इसलिए हम चाहते कि गंदगी का अधाराद शेश क्यान रखे, साई का शेश क्यान रखे, पुलिस नहीं हम पे पुलिस कम से कम चौबी गंटे पुलिस भाई तैनात होने चाहिए और यह आप से आगरे है दिवेह माचल बेव टीवी के लिए नेरवा से सूरेज सूत की रिपोर्ट अध्मिशन ऊपर, सत्र प्रतिशत सधिक अंको पर पाए आकर्शक स्कॉलर्शिप देर ना करें, आज ही संपर करें या फिर लॉग इन करें, लिमिटेट सेट्स ओनली